नमस्कार, सलाम। कल यानी कि 27 जुलाई शनिवार की शाम जामनगर के श्री धीरूभाई अंबानी ऑडिटोरियम में एक बहुत बड़ा इतिहास रचने वाले हैं। एम के इवेंट्स के Munnakhan Pathan, सिनेट्यून इवेंट्स के भाई आनंद भाई मैडम, उनके साथ साथ एस जी इवेंट्स के सूरज गोंडलिया और रफ़ी फ़ैन क्लब के हमारे श्री पुरुषोत्तम भाई वाघेला, ये सब मिलकर गुजरात के इतिहास में एक नया पन्ना जोड़ने जा रहे हैं। गुजरात भर के सौ से भी ज़्यादा प्रतिभाशाली गायक जो बहुत सालों से अपनी आवाज़ के ज़रिए गीत और संगीत के चाहने वाले आप सभी का दिल बहलाते आए हैं, उन सबको गुजरात प्रतिभा अवार्ड से सम्मानित और पुरस्कृत हम करने वाले हैं। इतिहास इसलिए कह रहा हूँ, अवार्ड्स बहुत सारे शायद आप जीत चुके हैं एक कलाकार की हैसियत से, लेकिन गुजरात के इतिहास में इस तरह इतने बड़े पैमाने पर ये पहली बार होने जा रहा है कि साढ़े तीन सौ से भी ज़्यादा जो गायक कलाकार हैं, हमारे मित्र हैं, जो अलग अलग जैनर में गाने गाते हैं, उन सब ने रजिस्ट्रेशन करवाया और उन्हीं में से सौ जितने, सौ से भी अधिक कलाकार कल पूरे गुजरात से जामनगर आने वाले हैं। उन सब की प्रतिभाओं को हम आदरपूर्वक उनका सम्मान करने वाले हैं, उनको पुरस्कृत करने वाले हैं, उनको गुजरात प्रतिभा अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। आप सभी की तरफ से जो प्यार, इज्जत, हौसला अफजाई मिले हैं, मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। कल यानी कि 27 जुलाई शनिवार शाम सात बजे से श्री धीरूभाई अंबानी वाणिज्य भवन ऑडिटोरियम में ये गुजरात प्रतिभा अवार्ड का कार्यक्रम रखा गया है। आप सब निमंत्रित हैं। हमारे फेसबुक पर ये पूरे प्रोग्राम का लाइव टेलीकास्ट किया जाएगा। लाइव टेलीकास्ट के माध्यम से भी आप हमारे साथ में जुड़ सकते हैं। तो आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिवादन रहेगा और फिर से आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। ये पूरा इवेंट जिन्होंने सजाया है, Munnakhan Pathan यानी कि एम के इवेंट्स, आनंद माडम यानी कि Cinetune events, S G events, यानी कि सूरज गोंडलिया और रफ़ी फ़ैन क्लब यानी कि माननीय श्री पुरुषोत्तम भाई वाघेला, इन सब की जानिब से आपका बहुत बहुत धन्यवाद भी है और आप सबको फिर से निमंत्रित भी करते हैं। और कल बेशक मैं भी एज ए होस्ट और उससे भी ज़्यादा एज ए दोस्त, मुन्ना खान मेरे बहुत पुराने दोस्त हैं, तो इनके इतने बड़े इवेंट में मेरा होना लाजमी भी है और मेरा फ़र्ज़ भी बनता है। तो कल शाम आप सभी से मुलाकात होगी। धन्यवाद, शुक्रिया, thank you, जय हिंद।